Hello everyone, welcome to the channel Gyapan Academy. चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं फिजिक्स का अगला टॉपिक जिसका नाम है प्रतिरोधों का संयोजन। यानी कि हम लोग इस वीडियो में समझेंगे कि कैसे प्रतिरोधों को जोड़ा जाता है, संयोजित किया जाता है। प्रतिरोध का जो ऐसा ही मात्रक होता है, यानी कि प्रतिरोध को किस में मापा जाता है, ओम में मापा जाता है। और वैसे भी प्रतिरोध के बारे में पूरी जानकारी मैं इसके पहले वाले वीडियो में दे चुकी हूँ। इसके बारे में, प्रतिरोध के बारे में मैं इस वीडियो में कुछ भी नहीं बताना चाहती, ठीक है। तो चलिए हम लोग सिर्फ इसमें प्रतिरोधों का संयोजन समझते हैं। देखिए यहाँ पर तीन प्रतिरोध है, आर वन, are to और आर थ्री. तीनों तीन तीन ओम के हैं। आर वन भी तीन ओम, are to भी तीन ओम और आर थ्री भी तीन ओम, ठीक है। इसका मतलब ये तीनों किसी भी सर्किट में लगेंगे ना तो तीन तीन ओम का रुकावट उत्पन्न करेंगे, ठीक है। लेकिन हम चाहते हैं कि ये तीन तीन ओम के प्रतिरोध, ये तीनों को ऐसा जोड़ा जाए कि ये किसी परिपथ में जुड़कर नौ ओम का प्रतिरोध उत्पन्न करे, यानी कि नौ ओम का रुकावट उत्पन्न करे। या फिर हम ये भी चाहते हैं कि ये तीनों प्रतिरोधों को ऐसे जोड़ा जाए जिससे ये एक ओम का भी प्रतिरोध यानी कि एक ओम का भी रुकावट किसी सर्किट में उत्पन्न करे। तो हम क्या कर रहे हैं, जो हमारे पास अवेलेबल है प्रतिरोध, जो हमारे पास उपलब्ध प्रतिरोध है आर वन, are to और आर थ्री, इससे हम अपना इच्छित इच्छा के अनुसार प्रतिरोध प्राप्त करना चाह रहे हैं, कम और या फिर ज़्यादा। तो इस चीज़ के लिए कम और ज़्यादा रुकावट किसी सर्किट में प्राप्त करने के लिए हम इन तीनों प्रतिरोधों को एक सिस्टमेटिक तरीके से, एक विशेष तरीके से सजाते हैं, संयोजित करते हैं, उसी को बोला जाता है प्रतिरोधों का संयोजन, ठीक है। क्लियर हो गई बात। अब देखिए प्रतिरोधों का संयोजन होता है ना, वो दो प्रकार का होता है, श्रेणीक्रमसंयोजन और दूसरा है समांतर क्रम या पार्श्व क्रम संयोजन। सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि श्रेणीक्रमसंयोजन किसे कहते हैं, ठीक है। देखिए श्रेणीक्रमसंयोजन में ना एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक ऐसे कर कर प्रतिरोधों को सजा दिया जाता है। जैसे कि यहाँ पर है आर वन है, ये एक हो गया प्रतिरोध आप लोगों का आर वन. अब are to और आर थ्री को श्रेणीक्रमसंयोजन में सजाना है तो कैसे सजाएंगे, आर वन का ये दूसरा वाला सिरा, ये पहला वाला है, ये दूसरा वाला है, तो आर वन का दूसरा वाला सिरा दूसरे यानी कि अगले प्रतिरोध के पहले वाले सिरे की, यानी कि यहाँ पर अगर are to जोड़, जोड़ना है तो are to का ये पहला वाला सिरा है ना, तो पहले वाले प्रतिरोध के दूसरे वाले सिरे से अगले प्रतिरोध के पहले वाले सिरे को लाकर ऐसे जोड़ देना है। फिर अगर आर थ्री जोड़ना है तो यहाँ से क्या कीजिए, आर थ्री है, are to का दूसरा सिरा खाली है ना, तो आर थ्री के पहले वाले सिरे से ऐसे लाकर जोड़ देंगे। फिर यहाँ पर दूसरा सिरा खाली हो गया, अगर आर फोर जोड़ना चाहते हैं तो और भी ज़्यादा जितना चाहे आप प्रतिरोध जोड़ सकते हैं दूसरे वाले सिरे से पहले वाले सिरे के। तो यहाँ पर क्या हो रहा है आप ध्यान दिए, यहाँ पर एक के बाद एक सजा दिया जाता है क्रम से, तो इसी को तो बोला जाता है श्रेणीक्रमसंयोजन, ठीक है। अब देखिए इसमें इससे जोड़कर ऐसे तार ला दीजिए, इससे भी यहाँ पर ऐसे जोड़कर तार से लाकर इसको बैटरी से जोड़ दीजिए। मान लीजिए यहाँ पर V वोल्ट का बैटरी है, इसका विभवांतर कितना है V, और इसको लाकर ऐसे कुंजी से जोड़ दीजिए। ठीक है, ये सर्किट तैयार हो गया, परिपथ तैयार हो गया। अब देखिए इस कुंजी को बंद कीजिए, जैसे बंद करेंगे इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित होगी, किधर से किधर, प्लस से माइनस की तरफ, ऐसे विद्युत धारा प्रवाहित होने लगी। मान लीजिए आई विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, आई, ठीक है, ऐसे होकर आई यहाँ तक गई। यहाँ पर तो हमें समझ में आ रहा है कि R1 प्रतिरोध में आई धारा जा रही है, लेकिन कंफ्यूजन यहाँ पर ये है कि R2 और R3 में कितना विद्युत धारा जाएगी। ठीक है, तो देखिए R1 में तो आई जा रही है, यहाँ पर और कोई रास्ता है विद्युत धारा को जाने का? मान लीजिए अगर एक पाइप है, उसमें जल की धारा प्रवाहित होना है, जल की धारा ऐसे, तो वो सीधा पाइप है तो सीधा ही एक ही रास्ता रहेगा पाइप का, सिर्फ एक ही लंबा पाइप रहेगा, तो उसमें जो जल की धारा है वो प्रवाहित होती रहेगी सिर्फ उसी पाइप से। बिल्कुल अगर वहाँ पर पाइप दो तरीके, दो रास्ते में बट जाए तब ना वो दो रास्तों में बट जाएगी जल की धारा, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर है, एक ही रास्ता है धारा को जाने का, यही एक रास्ते से धारा जाएगी। इसका मतलब R2 से भी आई धारा जाएगी, R3 से भी आई धारा जाएगी। ठीक है, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है। और फिर आई धारा यहाँ से ऐसे होते हुए इधर आ जाएगी। ठीक है, ऐसे धारा बहती रहेगी। यहाँ पर आई क्या है, नियत है, सब में आई धारा प्रवाहित हो रही है। अब आगे देखिए, इस बिंदु का नाम दे दीजिए, जैसे कि ये R1 और R2 दोनों जगह पर ऐसे जुड़ा है ना, तो इसको A दे दीजिए, इसको B दे दीजिए। R2 यहाँ पर जुड़ा है तो इसको C दे दीजिए, इसको D दे दीजिए। ठीक है, यहाँ पर मैं टिप्स भी लिख दी हूँ कि रास्ता बदलने पर धारा का मान भी परिवर्तित हो जाए। अगर रास्ता बदलेगा तो धारा का मान भी, यहाँ पर एक ही रास्ता है तो धारा का मान परिवर्तित नहीं हुआ। ठीक है, अगर दो रास्ता, दो तार गया रहता तो धारा दो जगह पर प्रवाहित होती, जैसे कि ये एक तार ऐसे दो तीन तार ऐसे निकल जाए तो ये तीनों में विद्युत धारा प्रवाहित होगी, तो यहाँ पर मान भी चेंज होगा धारा का, वो हम लोग पढ़ेंगे आगे। ठीक है, यहाँ पर आई धारा प्रवाहित हो रही है, लेकिन यहाँ पर देखिए एक और बात मैं लिखी हूँ कि बिंदु बदलने पर विभवांतर का मान परिवर्तित होता है। यहाँ पर देखिए ए और बी बिंदु के बीच R1 प्रतिरोध जुड़ा है ना ये, तो इन दोनों के बीच का विभवांतर अलग होगा। R2 बी और सी के बीच जुड़ा है, इन दोनों बीच के बिंदुओं का विभवांतर अलग होगा। R3 सी और डी के बीच जुड़ा है, यानी कि इन दोनों बीच के बिंदुओं का विभवांतर अलग होगा। तो देखिए मान लीजिए R1 के बीच विभवांतर V1 ले लेते हैं आर टू बी और सी बिंदुओं के बीच we to विभवांतर मान लेते हैं और इसके बीच वी थ्री विभवांतर मान लेते हैं, यानी कि तीनों का बिंदु अलग अलग है, बिंदु अलग अलग है, इसका मतलब विभवांतर का मान भी अलग अलग होगा, क्योंकि विभवांतर तो दो बिंदुओं के बीच होता है ना, तो यहाँ पर अलग अलग दो बिंदु है, ठीक है। अब ये पूरे जो बैटरी का विभवांतर है ये तीनों आर वन, आर टू और R three, V one, V two, V three कर कर झेल रहे हैं, यानी कि हम लोग लिख सकते हैं कि V is equal to V one plus V two plus V three, क्योंकि पूरे बैटरी का विभवांतर इन तीनों के जोड़ के बराबर है, तो यहाँ पर V one plus V two plus V three लिख सकते हैं ना। इसको मान लीजिए समीकरण वन, ठीक है। अब देखिए अगर हम इसका तुल्य प्रतिरोध बनाएं, सॉरी तुल्य परिपथ बनाएं तो कैसे बनेगा। तुल्य परिपथ का मतलब समझते हैं, यहाँ पर तीन प्रतिरोध लगा है ना, तो ऐसा प्रतिरोध लगाए जो ये जो तीनों मिलकर काम कर पा रहे हैं वो अकेले प्रतिरोध काम करके दिखा दे। जैसे कि मान लीजिए किसी काम को दस लोग मिलकर कर रहे हैं, दस आदमी मिलकर, कोई एक बंदा आया उसी काम को अकेले कर कर दिखा दिया, तो क्या बोला जाएगा कि इन वो जो बंदा है वो इन दस लोगों के तुल्य है। बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर एक ऐसा परिपथ लाएंगे, सॉरी एक ऐसा प्रतिरोध लाएंगे जो ये तीनों प्रतिरोधों के क्या होगा, तुल्य होगा। जितना ये तीनों मिलकर प्रतिरोध उत्पन्न करेंगे ये अकेले उत्पन्न करेगा रुकावट, ठीक है। अब देखिए इसको लाकर बैटरी से जोड़ दीजिए ऐसे, इतना ही वोल्ट का बैटरी, एक मिनट, ये हो गया, कुंजी से जोड़ दीजिए ऐसे लाकर ऐसे, ठीक है। जितना वोल्ट का बैटरी यहाँ पर है उतना ही वोल्ट का इतना। अब यहाँ पर जो इस प्रतिरोध का नाम दीजिए आर तुल्य, आर तुल्य नहीं सिर्फ आर दे दिया जाएगा, आर से ही मालूम चल जा रहा है कि ये तीनों के बराबर ये प्रतिरोध है, ठीक है। जितना प्रतिरोध ये लोग उत्पन्न करेंगे उतना ये आर अकेले उत्पन्न करेगा, ठीक है। अब जित ये दोनों बिंदुओं के बीच ये प्रतिरोध क्या हुआ है, जुड़ा हुआ है, तो ये तीनों जितना V one V two V three जितना विभवांतर तीनों एक साथ झेल रहे हैं मिलकर, वहाँ पर ये प्रतिरोध अकेले भी विभवांतर को झेलेगा इन तीनों, यानी कि बैटरी के पूरे विभवांतर को ये प्रतिरोध क्या करेगा, झेलेगा। आगे देखिए ये हो गया तुल्य परिपथ। आगे अब देखिए ओम का नियम आप लोगों को मालूम है ना, ओम का नियम इसके पहले वाले वीडियो में मैं बताई थी, नहीं देखे हैं तो जाकर देख लीजिए। ओम का नियम होता है, उसमें सूत्र क्या मिलता है, V बराबर I R मिला था ना, V बराबर I R। अब इसी इसी सूत्र का हम लोग यूज़ करेंगे प्रतिरोध, पहले प्रतिरोध के लिए, पहले प्रतिरोध के लिए।
पहले प्रतिरोध के लिए। अब देखिए V is equal to I R. पहले प्रतिरोध में यहाँ पर देखिए, पहले प्रतिरोध में V यानी कि विभवांतर यहाँ पर कितना है V1, तो हम लोग लिख सकते हैं V1 is equal to I यानी कि विद्युत धारा कितना जा रही है, I ही जा रही है, तो I का तो I लिखा जाएगा। R कितना है, तो R यहाँ पर R1 है, ठीक है। पहले प्रतिरोध के लिए क्यों V1 is equal to I R one हो गया, क्योंकि इसमें V बराबर जो I R था, V के जगह पर V1 था, I के जगह I था और R, R के जगह R1 था, इसीलिए क्या हो गया, इसको समीकरण दो मानिए। अब देखिए दूसरे प्रतिरोध के लिए, दूसरे प्रतिरोध के लिए, दूसरे प्रतिरोध के लिए आगे देखिए, ये है दूसरा प्रतिरोध, इसके लिए V कितना है V2, तो हम लिख सकते हैं V2 is equal to I कितना है, तो I तो I ही प्रवाहित हो रही है धारा, R कितना है प्रतिरोध दो के लिए R2, तो I V, V two is equal to I into R two, ये हो गया समीकरण तीन। अब इसी तरह तीसरे प्रतिरोध के लिए, तीसरे प्रतिरोध के लिए, ठीक है, तीसरे प्रतिरोध के लिए यहाँ पर V कितना है V3, I तो I प्रवाहित हो रहा है, R कितना है R3, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, इसको समीकरण चार मानिए, ठीक है, टू थ्री फोर हो गया। अब देखिए, अब तुल्य प्रतिरोध के लिए, तुल्य प्रतिरोध के लिए, तुल्य प्रतिरोध के लिए अब हम लोग तुल्य प्रतिरोध में देखते हैं V कितना है, तुल्य प्रतिरोध में V ही है, तो V is equal to I कितना है, तो इसमें से जो धारा प्रवाहित हो रही है वो I ही प्रवाहित हो रही है, तो V I हो गया। R कितना है, तो R का तो R तुल्य है ही है, तो R लिख सकते हैं, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। इसको समीकरण पाँच मान लीजिए, यहाँ पर चार था, ये पाँच मानिए। अब देखिए समीकरण दो तीन चार पाँच, समीकरण दो तीन चार और पाँच को समीकरण दो तीन चार पाँच को समीकरण एक में रखने पर, ठीक है, एक में रखने पर, अब ये जो दो तीन चार पाँच है ना, इसको समीकरण वन में रखा जाएगा। देखिए V है ना, V का मान क्या दिया है यहाँ पर, V का मान है I R, तो हम लिख सकते हैं V के जगह पर I R, बिल्कुल लिख सकते हैं। V1 का मान कितना है, V1 का मान है I into are one, तो I R one plus का प्लस दे दीजिए। V2 का मान कितना है, V2 का मान है I into R two, I into R two, फिर प्लस का प्लस दे दीजिए। V3 का मान कितना है, V3 का मान है I into are three, तो I into are three.
ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर I R लिखकर सब में आई आई है ना, तो आई को कॉमन निकाल लिया जाता है, ये आप लोग मैथ में पढ़े होंगे, ठीक है। अब देखिए आर वन बच जा रहा है, are to बच जा रहा है, प्लस आर थ्री, ठीक है। अब यहाँ आई से आई को काट देना है, are is equal to कितना आया, R one plus R two plus R three. ये आप लोगों को एक फॉर्मूला मिल गया। इससे ये मालूम चलता है कि जो आप लोगों का तुल्य प्रतिरोध होता है वो बाकी सारे प्रतिरोधों के जो योग के बराबर होता है, यानी कि बाकी बाकी सारे प्रतिरोधों को जोड़ दीजिए, उससे जो मिलेगा वो होगा तुल्य प्रतिरोध, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ पर मैं तीन R one R two R three प्रतिरोध ली हूँ ना, इस तरह बहुत सारे प्रतिरोध होंगे, बहुत सारे संख्या में, एन संख्या में मान लीजिए, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, R is equal to R one plus R two plus R three plus dash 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 dash. मान लीजिए आपके पास बहुत सारे हैं, आर एन प्रतिरोध है, बहुत सारे प्रतिरोध, तो ये हो गया आप लोगों का मेन फार्मूला, ठीक है। इससे आप लोगों को न्यूमेरिकल पूछता है, बहुत सारे प्रतिरोध दे देगा, बोलेगा कि इसको श्रेणी क्रम में संयोजित किया गया है, इसका तुल्य प्रतिरोध बताइए। तो यहाँ पर आर का सूत्र यहाँ पर है, जितना प्रतिरोध दिया है उसको सबको जोड़ दीजिए, हो जाएगा आप लोगों का तुल्य प्रतिरोध, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का श्रेणी क्रम संयोजन। अब हम लोग समझते हैं कि पार्श्व क्रम संयोजन किसे कहते हैं। तो लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए समझ लेते हैं कि समांतर क्रम या फिर पार्श्व क्रम संयोजन किसे कहते हैं। इसमें क्या होता है, जो तीनों प्रतिरोध होता है आर वन और are to और आर थ्री, मैं तीन ही ठोली हूँ, जितना भी प्रतिरोध होगा उसको आप लोगों को ले लेना है ऐसे। एक मिनट यहाँ पर बनाने दीजिए। ये हो गया आप लोगों का आर वन, ये हो गया आप लोगों का are to और ये हो गया आप लोगों का आर थ्री प्रतिरोध, ठीक है। इसमें समांतर क्रम संयोजन में होता क्या है कि जो जितने भी प्रतिरोध होते हैं उन सभी प्रतिरोधों के पहले वाले सिरे को एक बिंदु पर लाकर जोड़ दिया जाता है। जैसे कि ये R one R two R three, इसका भी पहले वाला सिरा ये, इसका भी पहले वाला, इसका भी पहले वाला सिरा ये, इन तीनों को लाकर एक ही बिंदु पर ऐसे क्या कीजिए, जोड़ दीजिए, ऐसे कर कर, और एक तार निकाल दीजिए, ठीक है। बिल्कुल उसी तरह दूसरे वाले सभी प्रतिरोध के दूसरे वाले सिरे को फिर एक बिंदु पर लाकर ऐसे जोड़ देना है, ठीक है। और इससे लाकर ऐसे बैटरी को जोड़ देंगे। मान लीजिए बैटरी का जो विभवांतर है वो V है, इसको प्लग कुंजी से जोड़ दीजिए, ऐसे लाकर ऐसे। एक बात सुनिए, श्रेणी क्रम में एक के बाद एक जोड़ रहे थे ना, इसमें सभी प्रतिरोधों का पहले वाला सिरा का एक बिंदु पर और दूसरे वाले सिरे को दूसरे बिंदु पर लाकर जोड़ देना है। जैसे कि सभी बाल चोटी जो होता है ना, देखिए सभी बाल को लाकर एक रबर बैंड से कस दिया जाता है, बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर सभी को एक बिंदु पर, सभी को दूसरे वाले बिंदु पर। इस बिंदु को मान लीजिए ए, इसको मान लीजिए बी। अब ए बी मैं मान रही हूँ, जरूरी नहीं है आप लोग ए बी भी मानेंगे, एक्स वाई भी मान सकते हैं, ठीक है। पहले यहाँ पर ध्यान दीजिए, इस बैटरी का ये प्लस वाला सिरा है, ये माइनस वाला सिरा है। इससे मान लीजिए धारा आई प्रवाहित हो रही है, इसमें से भी धारा आई प्रवाहित हो रही है। यहाँ पर पहले ध्यान दीजिए, ऐसे गई, यहाँ पर आई धारा प्रवाहित हुई। पहले वाले परिपथ में यानी कि जब श्रेणी क्रम संयोजन कर रहे थे तो उसमें क्या हो रहा था, सिर्फ उसका एक ही रास्ता था तो आई धारा तो प्रवाहित हो गई। लेकिन इसमें ज़रा ध्यान दीजिए, यहाँ पर इस विद्युत धारा आई धारा के लिए यहाँ पर तीन रास्ते हैं, यानी कि तीन जगहों पर उसे जाना है। तो यहाँ पर विद्युत धारा का मान क्या होगा, बदलेगा। यही बात आती है, रास्ता बदलेगा तो धारा का मान भी क्या होगा, परिवर्तित होगा। तो यहाँ पर तीन रास्ते हैं तो तीनों से ही धारा को गुजरना पड़ेगा। मान लीजिए पहला से I one धारा जा रही है, दूसरे से आई टू धारा जा रही है और तीसरे से I three धारा जा रही है, ठीक है। पहले श्रेणी क्रम में सिर्फ एक ही रास्ता था, इसीलिए सभी में आई चली गई। इसमें I one, I to और I three, इससे भी क्या होगा, I one, I two, I three ऐसे होकर गुजरेगी, फिर ये तीनों जोड़कर आकर फिर आई बन जाएगा। यानी कि यहाँ पर तीन रास्तों में बढ़ गई, फिर आकर यहाँ पर तीनों मिल जाएगी और आई बन जा-, बन जाएगी। तो हम लोग ये भी लिख सकते हैं ना कि I is equal to I one plus I two plus I three, बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि ये तीनों का जोड़ ही ना ये आई है, ये तीनों बट जा रही है I two I three, I, I one I two I three में, ठीक है। इसको समीकरण एक मान लीजिए, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब सुनिए बात को, यहाँ पर कितने बिंदु हैं, सिर्फ दो बिंदु है। पहला प्रतिरोध कौन से बिंदु के बीच में जुड़ा है, ए और बी। आर टू प्रतिरोध यानी कि दूसरा प्रतिरोध भी ए और बी के बीच जुड़ा हुआ है। फिर आर थ्री यानी कि तीसरा प्रतिरोध भी ए और बी बिंदु के बीच जुड़ा हुआ है। और हमारा जो बैटरी है ये भी ए और बी बिंदु के बीच जुड़ा हुआ है। इसका मतलब यहाँ पर बिंदु नहीं बदल रहा है तो विभवांतर भी नहीं बदलेगा। ये विभवांतर यहाँ पर जितना था उतना ही भी विभवांतर इन दोनों के बीच रहेगा, यानी कि इसमें भी, भी विभवांतर होगा, इसमें भी, भी विभवांतर होगा और इसमें भी विभवांतर होगा। क्लियर हो गई बात। इसमें विभवांतर नियत है, धारा का मान अलग-अलग है। इसमें क्या हो रहा था, इसमें विभवांतर का मान अलग-अलग था, धारा का मान नियत था, और इसमें धारा का मान अलग-अलग है। अब आगे देखिए, अगर इसका हम लोग तुल्य प्रतिरोध बनाएं, सॉरी तुल्य परिपथ, तुल्य परिपथ बनाएं तो क्या होगा, तीनों प्रतिरोध की अपेक्षा हम एक ऐसा प्रतिरोध लगाएंगे जो तीनों का काम करे, आर, ठीक है, इन तीनों के बराबर है। फिर लाकर ऐसे बैटरी को जोड़ देना है, फिर कुंजी को फिर ऐसे लाकर ऐसे, इसका विभवांतर जितना इतना है उतना ही इसका भी है। यहाँ पर कुंजी को बंद कर दिया, यहाँ पर भी कुंजी को बंद कर दिया, ठीक है। इससे धारा आई प्रवाहित होगी। ये दोनों बिंदुओं के बीच जुड़ा है, ए और बी मान लेते हैं, ए और बी, ठीक है। इसके बीच जितना विभवांतर है ये भी उतना ही विभवांतर झेलेगा, ठीक। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको ओम के नियम से समझते हैं। यहाँ पर ओम का नियम लगाते हैं।
यहाँ से एक मिनट, यहीं से ओम के नियम के अनुसार, ओम के नियमानुसार ऐसे लिख देना है आप लोगों को, ठीक है। क्या सूत्र था, V is equal to I R सूत्र था ना, तो हम इसको किसका मान परिवर्तित हो रहा है, I का मान, यानी कि I नियत नहीं है, इसीलिए हम यहाँ पर I का फॉर्मूला नि-, निकालेंगे। I का फॉर्मूला नहीं निकल सकता है, V is equal to I R है, I को इधर ला देंगे तो V ऊपर चला जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो V बटा R, यहाँ पर I का सूत्र मिल गया। अब इसी सूत्र से हम तीनों प्रतिरोध और तुल्य प्रतिरोध का निकालेंगे। अब देखिए पहले प्रतिरोध के लिए, पहले प्रतिरोध के लिए, पहले प्रतिरोध के लिए क्या है, I का मान I1 है तो हम लिख सकते हैं I1। फिर V का मान कितना है, V ही है, तो V बट्टा में R कितना है, R1, तो I1 is equal to V बटा आर वन, ये पहले प्रतिरोध के लिए हो गया आर वन के लिए। अब दूसरे प्रतिरोध के लिए देखिए, प्रतिरोध के लिए, ठीक है, दूसरे प्रतिरोध के लिए V, सॉरी I कितना है, I two is equal to V कितना है, तो V तो V ही है, R कितना है, R are to है, R का मान आर टू है। इस, इसको समीकरण दो मानिए, इसको समीकरण तीन मानिए, ठीक है। अब देखिए तीसरे अब प्रतिरोध के लिए देखिए, आप लोग अब अनुमान लगा रहे होंगे कि हाँ ऐसे ही बनेगा, ठीक है। तीसरे प्रतिरोध के लिए, तीसरे प्रतिरोध के लिए I का मान कितना है, तीसरे प्रतिरोध के लिए I three is equal to V का मान V, R का मान आर थ्री, ठीक है, तो यहाँ पर आर थ्री, इसको समीकरण चार मानिए, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब तुल्य प्रतिरोध के लिए देखिए, तुल्य प्रतिरोध के लिए, तुल्य प्रतिरोध के लिए क्या हो जाएगा, I, इसमें से I ही धारा प्रवाहित हो रही है, यानी कि I का मान I ही रहेगा। V कितना है, तो V का V ही है, R का मान कितना है, तो R का R ही इसमें प्रतिरोध है, तो R, इसको समीकरण फाइव मानिए। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना है तो लीजिए फटाफट, क्योंकि अब मैं इसको मिटाऊंगी, ठीक है। अब देखिए इसको मिटा देती हूँ ताकि आगे ये डेरिवेशन किया जा सके। अब समीकरण दो तीन चार पाँच, दो तीन चार और पाँच को समीकरण एक में रखने पर, एक में रखने पर, ठीक है, आई का मान कितना है इसमें, आई का मान है वी बटा आर, वी बाई आर हो गया। I one का मान कितना है, तो I one का मान है वी बटा आर वन, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह पहले वाला हुआ था, सबका मान रख देना है। आई टू का मान कितना है, वी बटा are to, पहले प्लस देना है फिर वी बटा are to, ठीक है, फिर प्लस का प्लस दे देना है। I three का मान कितना है, वी बटा आर थ्री, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए सब में वी बटा आर लिख दीजिए यहाँ पर। अब सब में वी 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 है, ठीक है, इसका मतलब वी को हम क्या निकाल सकते हैं, कॉमन निकाल सकते हैं, मैथ का ऐसा रूल होता है, ठीक है। One by R one plus one by R two plus one by R three, यहाँ पर सिर्फ आर बच रहा है ना, ऐसे कर कर ऐसे वी से we cut जाएगा, एक बटा आर बराबर वन बटा आर वन प्लस वन बटा are two plus one बटा आर थ्री, ये हो गया आप लोगों का सूत्र। अब इस तरह मैं तीन प्रतिरोधों को जोड़ी हूँ ना, इस तरह आप जितना भी प्रतिरोध जोड़ना चाहें, मान लीजिए आर एन, तो इसका क्या होगा, वन बटा are is equal to one बटा आर वन प्लस वन बटा are two plus one बटा आर थ्री, और इस तरह बहुत सारे प्रतिरोध हैं तो वन बटा आर एन, ठीक है, जितना जोड़ना चाहे जोड़ सकते हैं। तो ये हो गया आप लोगों का मेन फार्मूला, इसको याद रखना है, ठीक है। इससे ये मालूम चलता है कि जो आप लोगों का तुल्य प्रतिरोध है, तुल्य प्रतिरोध वो बाकी सभी प्रतिरोधों के व्युत्क्रम, यहाँ पर उल्टा है ना एक बटा आर, तो व्युत्क्रम के योग के बराबर होता है आप लोगों का तुल्य प्रतिरोध। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। इससे क्वेश्चन पूछता है, चार पांच प्रतिरोध दे देगा और बोलेगा कि उसको समांतर क्रम में संयोजित करें और बताइए कि उसका मान कितना है, ठीक है। तो यहाँ तक हो गई क्लियर बात, लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो ये हो गया आप लोगों का श्रेणी क्रम और समांतर क्रम से निकला फॉर्मूला, ये श्रेणी क्रम का, ये समांतर क्रम का, ठीक है। अब जरा यहाँ पर समझ लीजिए कैसे, यहाँ पर मैं बता दे रही हूँ कि आर वन और are to और आर थ्री को कैसे जोड़ेंगे कि नौ नौ ओम आ जाएगा। देखिए आर वन और are to और आर थ्री को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाएगा ना, तो देखिए नौ ओम आ जाएगा। श्रेणी क्रम का सूत्र क्या है, R one plus R two plus R three. तो यहाँ पर तुल्य प्रतिरोध लाने के लिए कितना है, आर वन का मान कितना है तीन ohm plus R two, R two का मान तीन ohm plus R three, R three का मान भी है तीन ओम, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल प्रतिरोध कितना आ जाएगा, तीन तीन तीन, नौ ओम, ठीक है। ये हो गया नौ ओम आ गया ना। देखिए बिल्कुल उसी तरह समांतर क्रम में जोड़ेंगे ना तो एक ओम आ जाएगा। समांतर क्रम का सूत्र क्या है, वन बटा आर प्लस वन बटा are two plus one बटा आर थ्री. तो वन बटा आर is equal to एक बटा आर वन का मान कितना है तीन ओम, तो वन बटा तीन ohm plus one by R two, तो are to का मान कितना है तीन ओम, उसी तरह आर थ्री का मान वन बाई तीन ओम, ठीक है।
यहाँ पर जैसे ही इसको सॉल्व करेंगे थ्री आएगा, वन प्लस वन प्लस वन, यहाँ पर थ्री बाई थ्री, ठीक है। ऐसा आप लोगों को आता होगा ना, ये तो छोटी बात है। एक ओम आ गया ना आंसर, तो देखिए एक ओम आ गया, एक ओम, ठीक है। तो यहाँ पर नौ ओम भी आ जा रहा है, एक ओम भी आ जा रहा है, श्रेणी क्रम और समांतर क्रम से इसी तरह जोड़ा जाता है प्रतिरोधों को, ठीक है। तो इससे कम और ज़्यादा प्रतिरोध मिल सकता है। तो यहाँ तक समझ में आ गया। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।